सुरज और आज किस लेक्चर में हम बात करेंगे white dwarf star के बारे में अबे रीसंटली नासा के कुछ वैग्यानिकोंने 시대 User Department और पर आप्जर्ब कर रहे थह उनकों ये देखने को मिला कि यह जो white dwarf star था यह तीश मिनट के प्रिथ्वी पर आ रही थी फिर 30 मिनट के लिए बंद हो जा रहे थी फिर 30 मिनट के लिए बंद हो जा रहे थी और यूजली ऐसा होता नहीं है ऐसा होने में करीब एक हपते से लेकर माहीनों का समय लगता है तो इस वज़े से यह काफी important है और यह switch on and off event क्या है इसके बारे मे मैं आपसे question पूछूँगा काफी simple सा question है question यह है which of the following is a white dwarf star यानि निमने में से कौन एक white dwarf star है तो चार option आपके पास है पहला IK Pegasi, Polaris, Betelgeuse और Sirius B इस कूट का प्रयोग करके आप इसका answer दीजे इसका answer मैं आपको दूँगा इस वीडियो के end में अब हम बात कर लेते हैं news क इसके बारे में recently एक अंतराशी टीम ने देखा कि एक white dwarf star ने अपनी चमक 30 मिनट में ही खो दी है इस प्रक्रिया में आमतोर पर कई दिनों से लेकर महीनों तक का समय लगता है जैसा कि मैंने आपको भी बताया और एक white dwarf star की इस घटना को switch on and off घटना के रूप में classify किया जा इसको आने वाले अभी कुछ मिन्टों मैं आपको डीटेल में बताऊंगा कि यह किस तरीके से हुआ है साथ ही यह NASA का जो Hubble Space Telescope और Transiting Exoplanet Service Satellite है जिसे टेस कहा जाता है का उप्योग कर गे astronomers ने कई white dwarf stars की पहचान की है और अब हम बात कर लेते हैं white dwarf star के construction के बारे में यह बनत हो जाता है और ऐसे तारों का घंद तो जो होता है वह बहुत अधिक होता है एक सामान सफेद बॉना यानि white dwarf star हमारे सूर के आगार का आधा होता है और इसकी सता का गुरत्वा कर्शन प्रत्वी से लगवग एक लाग कुना अधिक होता है यानि यह बहुत dense होते हैं और सू आपमान और बाहरी दबाव पैदा करती है और वे इन्हें रेड जाइंट में भी बदल देते हैं और लेकिन यह दबाव एक तारे के दर्वेमान द्वारा उत्पन गुरत्वा कर्शन द्वारा संतुलित हो जाता है तारे में उपसित हाड्रोजन नाभी की सलेन की प्रत्य द्वारा से खत्म हो जाने के बाद गुत्वा कर्शन बहुत अधिक हो जाता है जिसके कारण तारे सफेद बौनमीर उपांतरित हो जाते हैं और अब हम बात कर लेते हैं ब्लैक ड्वार्फ स्टार की यह कैसे बनते हैं तो वाई ड्वार्फ स्टार को ब्लैक ड्वार्फ स् हुआ है कि अभी इस तरीके का कोई Black Dwarf Star बना हो और यह ध्यान देने वाली बास है कि सभी White Dwarf Star शांत होते हैं जब कि Black Dwarf Star में बदल जाते हैं यह White Dwarf Star जो होते हैं यही Black Dwarf में बदलते हैं मुझे पता अभी आपको चीजे समझ में नहीं आई है आपको मैं इस figure के माध्यम से समझाता हूँ बिल्कुल आसान शब्दों में यहां पर आप देखिए यह एक star होता क्या है कि यह जो star है कि इसमें जो उर्जा होती है इसके अंदर यहां पर जो hydrogen होता है वो nuclear fusion के माध्यम स इनर्जी में convert होता है और साथी fuse होकर वो helium बनाता है और ऐसा करने में ऐसा जब खुता है तो एक तो पहली बास तो प्रेशर होता था से चमक oyster होता है साथी o已经 institute है चमक जे बनती सतारे की वो और जो दबाव पैदा होता है वो इसके कोर से बाहर की तरफ होता है और साथ ही इसकी सता जो होती है वो अंदर की तरफ दबाव डालती है और एक बैलेंस की सिती इसमें उत्पन होती है जिस वज़ा से यह बना रहता है जाता बड़ा नहीं होता है यह तारा लेक वो core में धसने लगती है यनि अंदर की तरफ धसने लगती है और एक समय ऐसा आता है कि जब यह धंस्ते धंस्ते बिल्कुल ही छोटी हो जाती है और इसका घंत तो बहुत जादा हो जाता है और ये convert हो जाती है white dwarf star में और ये तो होगे दूसरी स्थिति और पहले स्थिति और इसमें एक समय ऐसा आता है कि जब इसका hydrogen इधन जो है वो खतम हो जाता है सिर्फ बसता है helium अब क्या हो अब ये star ऐसा करते हैं उस helium का भी उपयोग करने लगते हैं उस helium को भी उर्जा में इंदर का गुर्टवा कर्षण बहुत जादा बढ़ जाता है कोर का बैसिकली और ये बदल जाते हैं red giant star में ये इसकी second stage है और तीसरी stage ये होती है कि जब ये black dwarf में बदलते हैं कि मान लिजे जब इसका hydrogen fuel जो है बिल्कुल खतम हो जाता है और ये बिल्कुल छोटे से यानि जब खतम हो जाती है तब ये बदलता है black dwarf star में तो ये थी तीनों condition I hope आपको अब समझ में आ रही होगी चीजे अब हम बात के लेते हैं चंदर शेखर limit के बारे में ये क्या है तो white dwarf star के द्रवेमान की उपरी सीमा और solar masses जो white dwarf star के द्रवेमान की उपरी सीमा है ये solar masses के 1.44 पर गुना से अधिक विशाल नहीं हो सकती अगर ऐसा होता है तो ये जो white dwarf star है या तो ये black hole में बदल जाएगा या तो red giant में बदल जाएगा और इस सीमा पर इसके केंद्र में दवाव इतना अधिक हो जाता है कि तारा thermonuclear supernova में विसफोट कर देता है और अब हम बात कर ले पतलब इसमें दो star होते हैं जो एक दूसरी की परिक्रमा करते हैं चकल लगाते हैं और जिसे TW pictoris कहा जाता है यहां एक तारा और एक सफेद बॉना तारा यानि white dwarf star एक दूसरे की परिक्रमा कर रहे थे जो साइंटिस्ट ने अब्जर्व किया है दो पिंड एक दूसरे के इ star है यह एक दूसरे की परिक्रमा करते हुए भी करते करते इस star की यह white dwarf star इस star की जो dust है जितना भी material है इसको खीचने लगता है अपने चारों तरफ और एक एक डिस्क का निर्माड करता है जिसे अभी विरिद्धी डिस्क या एक्रेशन डिस्क कहते हैं तो आगे बढ़ते ह जैसे ही यह समाग्री सफेद बौने तारे तक पहुँचती है वैसे ही अभी विरिधी डिस्क जैसे कि मैंने आपको बझाया एक्रेशन डिस्क या gas या plasma और उसके चारों और अन्यकड़ों की एक डिस्क का निर्माड करती है और यह डिस्क चमकती है काफि है और जैसे-जै जब डोनर वाइट डॉर्फ स्टार की एक्रेशन डिस्क के निर्माण में सहयोग नहीं होता है हाला कि इसके कारण अभी असपश नहीं हुए ऐसा क्यों होता है जब ऐसा होता है तो डिस्क का चमकीलापन बना रहता है क्योंकि उसकी अपवाहित सामागरी पूर्वा अनुम अनुमान बनी रहती है अपवाहित मतलब जो उसने उस स्टार से सामागरी को खीचा है अपने डिस्क के निर्माण के लिए इसके बाद अधिकांच सामागरी को अपवाहित करने में डिस्क को लगबग एक से दो महीने लगते हैं कहने का मतलब यह जो वाइड ड्वार्फ स्टार है और यहाँ पर जो बड़ा वाला स्टार था इस white dwarf star ने इस बड़े वाले star की जो समागरी अपने अंदर खीची थी अपने चारों तरफ खीच कर एक disc का निर्मान किया था ये हमेशा नहीं खीचता एक time के बार ये इसे वापस फेकने लगता है outer space में तो इसे वापस फेकने में एक से दो महिने का समय लगता है और हुआ यहाँ पर यह है यह जो white dwarf star था इसने जब इस समागरी को खीचा तो इसके चारों तरफ चमक उत्पन हुई उसी accretion disc की वाज़ा से लेकिन अब यह जो चमक थी यह 30 मिनट में चली जा रही थी ऐसा कैसे हो सकता है इसी पर यह बैग्यानी काफी चिंता कर ले थे और इसको जाने में करीब एक से दो महिने लगते हैं आई होप आपको अब समझ मिया रहा होगा हाला कि यह 30 मिनट में TW pectoris की चमक में पूरी तरीके से परत्यासित गिरावट इसमें देखी गई है माना जाता है कि यह Magnetic Gating नामक प्रक्रिया के कारण घटित हो रहा है और Magnetic Gating प्रक्रिया यह तब होती है जब चुम्ब की चेत्र White Dwarf Star के चारों और इतनी तेजी से घूम रहा होता है कि यह White Dwarf Star को प्राप्त होने वाले पदार्थ की मात्र में बाधा उत्पन करता है यानि कहने का मतलब यह आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि यह जो White Dwarf Star है और यह जो बड़ा वाला Star है यह क्या करता है कि Magnetic Field जो है इस White Dwarf Star को चारों तलफ से एक तरीके से कवर कर लेता है और इस Star से जो इसकी समागरी है इस White Dwarf Star तक नहीं पहुँचने देता है जिस वज़ा से इसकी चमक जो है एक से दो महीने में खतम होने के बज़ाए कुछ चंद मिंटों में ही खतम हो जाती है यह इसका कारण माना जा रहा है Magnating Gating का अब इसके महात्त की बात करें तो यह खोज Accretion Disc के पीछे की Physics को समझने में मदद करेगी जैसे कि Black Hole और Neutrons तारे अपने आसपास के तारों से समागरी कैसे प्राप्त करते हैं इनके बारे में और I hope अपने इसके बारे में भी सुना होगा यह जो Black Hole होते हैं या फिर के चारों तरफ भी एक Accretion Disc बनती है तो इसको समझने में काफी मदद मिलेगी और चंदर शेखर सीमा के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया तो कुछ important point और जैसे चंदर शेखर सीमा है कि स्थिर सफेद बौने तारे के लिए सधानतिक रूप से संभव अधिक्तम और द्रविमान कि एक तश्मलोच चार-चार गुना से अधिक विशाल नहीं हो सकते हैं किसी भी अपशही वस्तु को अधिक विशाल रूप से अनिवारे रूप से न्यूट्रॉन स्टार या ब्लैक होल में गिरना चाहिए और इस सिमा का नाम नोबल प्रसकार विर्जेता सुब्रा मनयम चंदर शेकर के नाम पर रखा गया है जिन्होंने पहली बार 1931 में इस विशार का प्रस्ताव रखा था और से तारों के जरजना और विकास में शामिल भौतिक प्रक्रियाओं पर उनके काम के लिए वर्ष 1983 में उन्हें बहुत की में नोबल प्रसकार से भी स इस इमज में देखे यहाँ पर यह बड़ास चमकीला तारा यह यह स्टार है और यह एक फेंट पॉइंक्ट आप यह पर देख पाहरा है हो यह है तिर्ये और यह बड़ाए धवाना स्लिश का नाम सीर्यस भी है और यह बड़ा वाला प्रस का नाम यह सान्पी है यह एक स्टार है और यह सन है यहाँ पर यह चोटा सा पॉइंट है यह है आई के पेगासी वाइड ड्वार्फ स्टार सो इसके साथ ही आपको पता होगा कि नोबल प्राइस दिया गया था 2020 में जिन वैग्यानिकों को इनका काफी बड़ा योगतान था इसे खोजने में इस र करता रहता हूं साथ के लिए आप यह छानल को सब्सक्राइब कर लिए अगर आप को लेक्षर पसंद आया हो समझ में आया हो तो आप वीडियो को लाइड जलू करें वश्यार दें अपना फीलड़एंग आव Kerry दैस